Indian Bank se car loan kaise लेना है, क्या टर्म एंड कंडीशन को फॉलो करना है। आपको एक चीज तो समझना होगा कि भारत में car loan का मार्केट बहुत ही बड़ा है। सभी सरकारी बैंक, सभी प्राइवेट बैंक, यहां तक कि प्राइवेट कंपनियां भी आपको car loan के लिए लोन देती है, अलग-अलग तरह का स्कीम निकालती है। लेकिन एज ए कंज्यूमर आपको इस चीज को समझना पड़ेगा कि आपको कहां से car loan लेना ज्यादा अच्छा रहेगा। आपके ऊपर जो है इंटरेस्ट रेट के अलावा और किस तरह का चार्जेज जो है जोड़े जा रहे हैं, हर चीज को समझना पड़ेगा। आज समझेंगे कि Indian Bank se car loan लेने के क्या-क्या फायदे हैं, क्या टर्म एंड कंडीशन है। और सबसे जरूरी बात आपको बता दूं कि car loan लेते समय हमेशा सरकारी बैंकों को पहले प्रेफरेंस देना चाहिए, क्योंकि सरकारी बैंक जो है अलग से अपने मन से कोई टर्म एंड कंडीशन नहीं जोड़ सकते, किसी तरह का एक्स्ट्रा चार्ज नहीं जोड़ सकते आपके ऊपर, क्योंकि उन्हें आरबीआई के गाइडलाइन के अंदर चलना होता है। लेकिन बहुत सारी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी ऐसा करती है कि आपको car loan पे इंटरेस्ट रेट कम दिखाएगी, साथ में सर्विस चार्ज हो गया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चार्ज हो गया, प्रोसेसिंग चार्ज हो गया, इन सब के नाम पर अच्छा खासा आपसे लूट लिया जाता है। तो समझते हैं Indian Bank se car loan kaise लेना है और लास्ट में यह भी समझेंगे कि एप्लीकेशन का प्रोसेस क्या है, क्योंकि छोटी-छोटी गलतियों के कारण लोगों का car loan रिजेक्ट हो जाता है। तो समझते हैं पूरी डिटेल में Indian Bank se car loan लेने का पूरा प्रोसेस क्या है। अभी मैं आपको Indian Bank se car loan का एक ओवरव्यू बता देता हूं, जिसके बाद आप ये समझ जाओगे कि आपको car loan लेने में क्या-क्या फायदा है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज समझिए कि 8.60% से ही Indian Bank का car loan का इंटरेस्ट रेट स्टार्ट हो जाता है और अधिकतम जो है 12.90% तक जाता है। इसमें भी अलग-अलग कैटेगरी डिवाइड किया गया है, जिसको मैं आगे बताऊंगा। लेकिन अगर आपका CIBIL Score बहुत अच्छा है, उस कंडीशन में आपको जो है 8.60% पे जो है Indian Bank se car loan मिल जाएगा। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज आता है, 7 साल के लिए car loan आपको मिल रहा है। जहां दूसरे बैंकों में आपको सिर्फ 4 से 5 साल या अधिकतम 6 साल के लिए car loan मिलता है, Indian Bank में आपको जो है 7 साल के लिए car loan मिल रहा है। अब देखिए लोन अमाउंट की बात करते हैं। आप बड़े-बड़े बैंकों का लिस्ट उठा के देखिएगा तो वो 30 लाख 35 लाख से ज्यादा का car loan किसी को नहीं देते। तो Indian Bank ने इस चीज से आगे आने के लिए 2 करोड़ तक का car loan देने का प्रॉमिस किया है। मतलब अगर आपका एनुअल इनकम इस तरह का है तो आपको 2 करोड़ तक का car loan जो है Indian Bank से मिल जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चार्ज में आता है प्रोसेसिंग फीस। अगर आप जो है महंगा कार लोगे उस कंडीशन में भी आपको 0.50% का प्रोसेसिंग फीस देना पड़ता है। अब ये सोच रहे होंगे कि जहां दूसरे बैंक 1% 2% का प्रोसेसिंग फीस लेते हैं, ये इतना कम क्यों ले रहा है? तो इसके पीछे कारण ये है कि ये Indian Bank जो है चाह रही है कि कार के मार्केट में जो है अपना लोन जो है अच्छे से स्टेब्लिश कर दे, लोग जो है Indian Bank पे फिर से ट्रस्ट करने लगे और ज्यादा से ज्यादा लोग जो है Indian Bank se car loan ले। अब ये समझिए कि अलग-अलग डिवीजन बांटे गए हैं कि आप किस तरह का कार लेना चाहते हैं, उस हिसाब से जो है आपको इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ेगा। Indian Bank se car loan लेने के लिए सबसे पहला टर्म एंड कंडीशन है कि अगर आप जॉब करते हैं उस कंडीशन में आपकी इनकम जो है कम से कम पच्चीस हजार रुपए होने चाहिए। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए इनकम जो है कम से कम बीस हजार रुपए महीने का होना चाहिए और साथ में अगर आप रिटायर हो चुके हैं उस कंडीशन में भी आपकी इनकम जो है कम से कम बीस हजार रुपये होनी चाहिए। आपको बता दें कि आपका जितना टोटल वेतन है उसको देख के कैलकुलेट किया जाएगा कि आपको अधिकतम जो है कितना car loan मिल सकता है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट शर्त यह रखा गया है कि अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं, कम से कम आपके पास तीन साल का कार्य अनुभव होना चाहिए, मतलब तीन साल से आप बिजनेस चलाते हुए होने चाहिए। उसी कंडीशन में जो है आपको car loan दिया जाएगा। car loan के लिए अधिकतम कार खरीदने के लिए दो करोड़ तक का लोन मिल जाएगा, लेकिन अगर आप टू व्हीलर खरीदना चाहते हैं उस कंडीशन में आपको अधिकतम जो है दस लाख रुपए तक का लोन जो है Indian Bank दे देगी। Indian Bank में car loan का समय सीमा आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं, जितना आप ईएमआई जल्दी पे करोगे उतना जल्दी लोन जो है खत्म हो जाएगा। अब सबसे जरूरी सवाल जो लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट पेपर्स हैं जो आपके पास होने चाहिए Indian Bank se car loan lene ke liye, तो सब पेपर्स का लिस्ट मैं आपको बताने जा रहा हूं और उसके बाद ये समझेंगे कि आपको कितना ईएमआई वगैरह पे करना है और अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहला पेपर जो आपको जरूरत पड़ेगा वो होगा आपका Passport साइज फोटो। उसके बाद जो है आपको PAN Card, Aadhaar Card या फिर मतदाता पहचान पत्र में से कोई एक देना होगा जो आपको आइडेंटिटी को प्रूफ करेगा। उसके बाद निवास प्रमाण पत्र जमा करना पड़ेगा, जिसके लिए आप निवास का प्रमाण पत्र जमा कर सकते हो या फिर कोई यूटिलिटी बिल जमा कर सकते हो, पानी का बिल हो गया, बिजली का बिल हो गया, टेलीफोन का बिल हो गया, कुछ भी जमा कर सकते हो। उसके बाद अगर आप कोई उद्योग कर रहे हो, कोई व्यवसाय कर रहे हो तो उसका प्रमाण पत्र देना पड़ेगा। आप जीएसटी नंबर जमा कर सकते हो, जीएसटी प्रूफ जमा कर सकते हो, इनकम टैक्स का रसीद जमा कर सकते हो और सबसे इंपॉर्टेंट चीज नगर निगम जो आपका रसीद काटती है व्यवसायी दुकानों वगैरह का, वो आप जमा कर सकते हो। उसके बाद आप अगर जॉब कर रहे हो तो आपको अपने रोजगार का सबूत देना होगा, उसके लिए आप अपने आईडी कार्ड की कॉपी जमा कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो जरूरी होगा वो होता है वेतन का प्रमाण पत्र। वेतन के प्रमाण पत्र के लिए आप अपना पे स्लिप वगैरह जमा कर सकते हो। उसके बाद आपको बता दें कि आप अगर कोई किराया वगैरह लगाते हो, मकान वगैरह अगर आपका किराया लगा है उस आधार पर आप लोन लेना चाहते हो तो आपको जो है वो रेंटल प्रूफ वगैरह भी जमा करने पड़ेंगे। अगर आप कोई स्वरोजगार कर रहे हो तो उसको जो है वित्तीय वर्ष का जो आपका चल रहा होगा, जैसे अभी 2024-25 चल रहा है, 25 चल रहा है, तो उस कंडीशन में जो है आपको पूरे साल का जो है इनकम टैक्स का प्रूफ जमा करना होगा या फिर पे स्लिप जमा करना होगा, नहीं तो बैंक अकाउंट के स्टेटमेंट जमा करना होगा। उसके बाद आपको बता दें कि अगला तीन वर्ष तक अगर आपने इनकम टैक्स भर रहा है उस कंडीशन में इनकम टैक्स भरने वाले को कोई भी बैंक जो है आसानी से लोन दे देती है। इनकम टैक्स का कॉपी जमा करने का, ड्राइविंग लाइसेंस का कॉपी भी होना जरूरी है अगर आप car loan ले रहे हो। अगर आप टू व्हीलर के लिए लोन ले रहे हो उस कंडीशन में भी ड्राइविंग लाइसेंस आपके लिए जरूरी होगा। उसके बाद आपको बता दें कि जहां पर आप खरीदने जा रहे हो गाड़ी, वहां से भी कुछ पेपर्स आपको इशू करवाने पड़ेंगे। ये सारे पेपर जो है जरूरी है आपको car loan के लिए। आप समझिए कि आप car loan पे अगर लोन लेते हैं तो आपको कितना ईएमआई भरना पड़ेगा और साथ में आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अभी मैं आपको एक आसान कैलकुलेशन से समझाता हूं कि अगर आप car loan लेते हो तो आपको कितना इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ेगा और टोटल अमाउंट जो है आप कितना पे करने वाले हो। सबसे पहले आप ये समझो कि अगर आप 10 लाख रुपए का car loan लेते हो और 13% के इंटरेस्ट रेट पे 36 महीने के लिए लेते हो, उस कंडीशन में अगर कैलकुलेट करके देखें तो आपको पर महीने का जो लोएस्ट ईएमआई पड़ेगा वो होगा तीन हजार तीन सौ सत्तर।
रुपए। अब देखते हैं कि आप टोटल जो है कितना इंटरेस्ट रेट पे करने जा रहे हो। इंटरेस्ट रेट की बात करें तो आप टोटल पे करोगे 12 लाख रुपए का इंटरेस्ट रेट। आपने टोटल अमाउंट ले रखा था 10 लाख रुपए और 12 लाख रुपए का इंटरेस्ट रेट टोटल कैलकुलेट करके जो बनेगा आपका टोटल अमाउंट वो होगा 21 लाख रुपए। आप टोटल जो है 21 लाख रुपए पे करने वाले हो 36 महीने के बाद, 36 महीने में आसान ईएमआई के द्वारा। अब ये समझिए कि car loan में इंटरेस्ट रेट आप कैसे बचा सकते हैं, इस अमाउंट को आप कैसे कम कर सकते हैं। तो आप car loan जब लेने जाते हो तो उस कंडीशन में सबसे पहला चीज आपको ये ध्यान रखना है कि आपको ईएमआई थोड़ा ज्यादा अमाउंट का बनाना है। जैसे आप जो है ईएमआई 5000 का कम से कम बनवाओ और जितना आपका ईएमआई बने उससे 5% एक्स्ट्रा जो है हर महीने पे करते चले जाओ। इससे क्या होगा कि आपका बेस अमाउंट घटता चला जाएगा और आपको जो है कम समय में आपका लोन पूरा होगा और आपको कम इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप छोटा ईएमआई बनाते हो और लंबे समय के लिए बनाते हो तो उस कंडीशन में आपको जो है टोटल इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा पे करना पड़ता है। अब ये समझिए कि Indian Bank से आप car loan अप्लाई कैसे कर सकते हैं। अप्लीकेशन का दो प्रोसेस है। एक प्रोसेस तो ये है कि आप इनके वेबसाइट पे जाइए, वहां पे car loan का जो डिटेल होता है वहां अप्लाई now का सेक्शन होता है, वहां से अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है तो आप इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन करके डायरेक्टली Indian Bank के अगर आप कस्टमर हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा ये होता है कि आप नज़दीकी के Indian Bank में जाके वहां से फॉर्म लेते हैं और जो जो पेपर्स मैंने आपको बताए हैं उन सारे पेपर्स को स्कैन कॉपी लेके, डॉक्यूमेंट लेके और ओरिजिनल साथ में लेकर फॉर्म भर देते हैं और 3 से 4 दिन में आपको जो है car loan अप्रूव हो जाता है। अगर आपके पास इनकम के अनुसार आप car loan के लिए अप्लाई करोगे उस कंडीशन में car loan आसानी से एलिजिबल हो जाओगे आप, आसानी से आपको मिल जाएगा। लेकिन कई लोग क्या करते हैं, उनका सालाना इनकम से भी बहुत ज़्यादा का car loan लेते हैं, तो उस कंडीशन में जो है आपका लोन जो है इशू होने में दिक्कत हो जाता है। तो आप अपना जो साल भर का इनकम हो उसका 2 गुना या फिर उसका 3 गुना तक जो है अगर मांगोगे car loan तो कोई भी बैंक आपको इजीली car loan दे देगी। ये पूरा प्रोसेस था Indian Bank के car loan का। आपको car loan से रिलेटेड कोई भी मन में सवाल हो, चाहे आप एचडीएफसी से लेने वाले हो, चाहे आप Indian Bank से लेना हो, एसबीआई से लेना हो, बैंक ऑफ इंडिया से लेना हो, किसी भी बैंक से लेना हो, आप कमेंट कर देना, मैं उसका रिप्लाई कर जरूर कर दूंगा। आप अपने शहर का एक्यूरेट नाम कमेंट करते हो तभी मैं आपको बता पाऊंगा कि आपके यहाँ क्या इंटरेस्ट रेट चल रहा है। यहाँ तक अगर वीडियो आपने देखा है तो वीडियो को सेव करके रख लीजिए, ताकि जब आप car loan लेने जाइए तो आपके पास एक प्रॉपर गाइड रहे। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम सरकार द्वारा जो भी योजनाएं आती है होम लोन से रिलेटेड, car loan से रिलेटेड, हम सभी यहीं पे अपडेट करते रहते हैं।